बहुत कम ऐसा होता है ना जब किसी फिल्म को देखने की वजह उसका प्रोडक्शन हाउस हो, मतलब जिन लोगों ने फिल्म को बनाया वो फिल्म में है कौन उससे ज्यादा जरूरी हो जाए। Hombale Films ये एक ऐसा नाम बन के बाहर निकला है जिसने कंटेंट is the king इस बात को 100% सच साबित कर दिया। 100 करोड़ की kgf, 1200 करोड़ का कलेक्शन, एक्साइटमेंट फैक्टर जबरदस्त, तोड़फोड़ एक्शन और खतरनाक एक्टिंग परफॉर्मेंस फ्रॉम यश भैया। 15 करोड़ की kantara, 400 करोड़ का बिजनेस, एक जबरदस्त डिफरेंट सबसे हटके सब्जेक्ट, ऐसी कहानी जिसने लोगों को हिला के रख दिया। और अब ये सेम प्रोडक्शन हाउस होम्बाले एक तीसरी फिल्म लेकर आया है जिसमें kgf kantara दोनों की क्वालिटीज हैं, प्लस दिमाग को घुमाने वाला सस्पेंस भी है। dhoomam ये है वो नया धमाका जिसका शोर पुअर मार्केटिंग की वजह से ज्यादा लोगों को सुनाई नहीं दिया, लेकिन कल्ट क्लासिक सिनेमा बनने की सबसे बड़ी शर्त ही ये है, भीड़ नहीं कंटेंट होना चाहिए। फिल्म का सब्जेक्ट एकदम यूनिक, आपकी सोच से बिल्कुल परे। सच बताना, थिएटर में फिल्म देखने से पहले ये नो स्मोकिंग वाला एड तो पक्का देखा होगा। कभी सोचा आपने इस पे कोई फिल्म बन सकती है, वो भी ऐसी जो आपके दिमाग को दो टुकड़ों में फाड़ के रख दे। तैयार हो जाओ एक खतरनाक एक्सपीरियंस के लिए। कहानी एक सिगरेट बेचने वाले बिजनेसमैन की है जो खुद रियल लाइफ में कभी सिगरेट नहीं पीता, लेकिन दूसरों को ऐसे बेचता है जैसे मानो अमृत है। फिर अचानक एक रात इनकी कार पे होता है अटैक। सुबह जब आंख खुलती है तो पता चलता है कि इनके शरीर में एक बॉम्ब लगा है जो बाहर से नहीं दिखता। बॉम्ब लगाने वाले बंदे की सिर्फ दो शर्तें हैं और दोनों बड़ी अजीबोगरीब। पहली, अगर सिगरेट पियोगे तो हाथों में बंधी घड़ी जिसपे बॉम्ब का टाइमर चल रहा है उसमें टाइम आगे बढ़ जाएगा। दूसरी शर्त, जिंदा रहना है, क्योंकि अपने सिगरेट वाले भैया के पीछे कुछ सीरियल किलर पड़े हैं। एक ने तो इन पे गोली तक चला दी, बट ये बच गए। बट कहानी में असली ट्विस्ट तब आता है जब अपने सिगरेट वाले भैया की पास्ट लाइफ से कुछ डार्क सीक्रेट्स धीरे धीरे रिवील होने लगते हैं। एक सीक्रेट मैं आपको बताऊं, ये जो टोबैको वाला बिजनेस है, सिगरेट, तंबाकू वगैरह वगैरह, इसमें सबसे बड़ा शेयर होल्डर कौन, किसका पैसा सबसे ज्यादा लगा है? अपना एल आई सी, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी। क्यों चौंक गए ना? फिल्म ने बताया ये सब, हमें तो आइडिया भी नहीं था। ऐसे ही होश उड़ा देगी ये फिल्म आपके अपनी अजीबोगरीब लेकिन दिमाग को चैलेंज करने वाली पावरफुल कहानी से। टोपी के अंदर बहुत सारे खरगोश हैं। dhoomam की असली ताकत इसका सब्जेक्ट है, क्योंकि स्मोकिंग वगैरह पे ज्यादा सिनेमा बनाया नहीं गया अपनी फिल्म इंडस्ट्री में। एक फिल्म है नो स्मोकिंग, वो कल्ट मास्टरपीस तो है, लेकिन सिगरेट कैसे छोड़ना इम्पॉसिबल है वो ये बताती है। उसका सब्जेक्ट थोड़ा सा अलग है। जबकि dhoomam सिगरेट कैसे लोगों को बेची जाती है इस चीज पे फोकस डालती है। हवा पानी की तरह सिगरेट को जरूरत बना देना, लेकिन कैसे? और सबसे ज्यादा शॉकिंग है इस फिल्म का क्लाइमैक्स, जिसको बड़ी चालाकी से ओपन एंडिंग पे छोड़ा गया। दिमाग लगाओ और खुद सॉल्व करो। अंधाधुन देखी है, जिसको जैसे समझना है वो इस फिल्म की एंडिंग ठीक वैसे इमेजिन कर सकता है, कोई प्रेशर नहीं है सही गलत का। dhoomam भी सेम रास्ते पर चलती है। एंडिंग में फिल्म अचानक से खत्म हो जाती है, जिससे 90% ऑडियंस भड़क जाएगी, लेकिन बाकी 10 खुशी से पागल हो जाएंगे। इतने में भी कन्विंस नहीं हुए तो Fahadh Faasil सिर्फ नाम ही काफी है। इनकी एक्टिंग देखना मतलब आंखों के सामने किसी जादू को होते हुए देखना। ये बंदा अलग ही लेवल पे है। सिनेमा और रियल लाइफ दोनों के बीच का फर्क ऑलमोस्ट गायब कर देता है। dhoomam में इनको देखकर बहुत टेंशन में आ जाओगे आप, क्योंकि इनके पास ताकत है अपनी बोली गई हर बात पे पब्लिक को यकीन दिलाने की।
बॉम्ब से कैसे बचेगा बचेगा भी या नहीं, मास्टरमाइंड कौन है, बहुत सारा टेंशन। लेकिन इतनी तारीफ सुनने के बाद भी ना फटाफट जल्दबाजी में टिकट बुक मत कर लेना, क्योंकि एक साफ साफ वार्निंग देती हूँ आपको, dhoomam जैसी फिल्म हर किसी के लिए नहीं है। ये फिल्म स्लो है, वक्त लगता है कहानी को आगे बढ़ने में, क्योंकि हर सीन आपको फील करना पड़ेगा। प्लस इसमें एंटरटेनमेंट अलग टाइप का है, आंखों से जो दिखेगा वो शायद बोरिंग लगे, लेकिन दिमाग को सेटिस्फेक्शन हंड्रेड परसेंट मिलता है। Pawan Kumar जो इस फिल्म के डायरेक्टर हैं, इस बंदे की सोच को म्यूजियम में रख देना चाहिए। इनकी एक फिल्म है लूसिया, अगर नहीं देखी है तो टाइम निकाल के जल्दी देखो। वो इंडियन सिनेमा की one of the best suspense thriller है, पगला जाओगे लिटरली। एक बात और क्लियर कर दूं, dhoomam kgf या kantara नहीं है, ये उन दोनों से बिल्कुल अलग है, लेकिन इसके पास वो है जो उन दोनों में नहीं था, डर रियल लाइफ का। डरावना है फिल्म का मैसेज जो सच में आपको चैन से सोने नहीं देगा कम से कम एक दो रात। सिगरेट शब्द सुन के आप भले ही दूर भागते होगे, लेकिन ये आपका पीछा कर रहा है लगातार, कैसे फिल्म बताएगी। तो यार dhoomam को मेरी तरफ से मिलेंगे पांच में से साढ़े तीन स्टार्स। पहला यूनिक डिफरेंट सब्जेक्ट, दूसरा Fahadh Faasil magic plus Roshan Mathew performance, तीसरा फिल्म का ओपन एंडिंग क्लाइमैक्स, दिमाग लगाते जाओ, और आधा फिल्म का डायरेक्शन पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर सब कुछ कनेक्ट कर दिया। नेगेटिव्स में सबसे बड़ी दिक्कत फिल्म का स्क्रीन प्ले थोड़ा स्लो और कहीं कहीं पे खिंचा हुआ, फिल्म थोड़ी छोटी होनी चाहिए। और आधा अपर्णा बालामुरली, इनका टैलेंट अनलिमिटेड है, लेकिन इस फिल्म में मिसकास्ट किया इनको, कैरेक्टर से कनेक्शन फेल हुआ। सस्पेंस थ्रिलर फैंस आपके लिए बेस्ट गिफ्ट आया एज dhoomam, लेकिन फैमिली टाइम वाला सिनेमा बिल्कुल नहीं है, वो लोग बोर हो जाएंगे। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.